क्या केंद्र सरकार ने एक बार फिर से फ्रीज कर दिया है केंद्रे करमचारियों और पैंसन भूगयों का जनुवरी 2022 से मिलने वाला महेंगाई भत्ता जी हां बहुत खतरनाक भी थाबित हो जाती है और अफ़वाओं का जोर गरम कर देती है कुछ ऐसा ही अभी हो रहा है जब केंद्रे करमचारियों को महेंगाई बत्ता दिया जाने से जुड़ी एक खबर सोशल मीडिया पर वाइरल हो चुकी है सोशल मीडिया पर एक पत्र वाइरल हो रहा है जिसमें कहा गया है कि केंद्रे करमचारियों और पैंसन मुवियों को दिया जाने वाला महेंगाई बत्ता एक बार फिर से रोक दिया गया है पत्र की माने तो ऐसा इसलिए किये जा रहा है ताकि ओमिक्रोन के बढ़ते संकर से निप्टा जा सके इस पत्र को देखते ही लोग तेजी से इसे आगे सेयर कर रहे है और ये जो लेटर वाइरल हो रहा है जो की आपके सामने है लेटर में आगे कहा गया है कि जब फिर से मेंगई बत्ता देने का फैसला लिया जाएगा तो उसे जनुरी 2022 से जारी किया जाएगा और रिवाइज डिरेट के साथ करमचारियों को जोड़ कर दिया जाएगा लेटर में आगे भी ये कहा गया है कि ये जो आदेस है भी आधेस जारी नहीं किया गया है और केंडरे क्रामचारियों और पैंट संदोग्यों का जो मौझुदा मेहाइबता है वो उन्हें अब जैसे मिल रहा है वो ऐसे ही मिलता रहेगा यानि केंसरकार के द्वारा कोई भी ऐसा आधेस जारी नहीं किया गया है इसलिए जो आदेश फिलाल सोचिल मीडिया पर वायरल हो रहा है वो एक फरजी आदेश है और आप सभी से भी हमारा अमरूद है कि इस आदेश को आगे किसी को फरवाड ना करें क्योंकि PBII एफेक्ट से के द्वारा जो जान करें दी गई है उसके अमसार भी यह आधेस एकदम फरजी है इसलिए कि इंदे करम चैन को घबराने की कोई भी आविसरता बिल्कुल नहीं है उनका महेंगा यह बत्ता जैसा मिल रहा है वह अगे भी मिलता रहेगा तो फ़लाल इ वीडियो में इतना है वीडियो को लाइक और सेर करें अधिक साथी का आपके दोस्तों सतमे से वह भी इस बड़ी अपडेट के बार में जान सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लाएं बैल आकन प्रेस कर दें और एक लेटस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए